आज आमेरो भोलूम अफ सिलिंडर और कोन अनिस्फियर पड़न गई राखे का चाऊं। या भाईवीन एरले देखीर आनुबायगो छ यवडा क्यूब छ और को सिलिंडर छ जसको हाइट बड़ाबर छ र यो दूःटै को सर्फेस एरिया रू एक कापसमा प्यारल छन माथिको एरिया तलको एरिया प्यारल पुनी छन बड़ाबर पुनी छन किना बने कीव को दुईटा सता समनांतर छा रा सिलिंडर को पुनी दुवेई बेस सर्फेस ची समनांतर छा एस तो समनांतर भाय का आक्रितियर लाई सोलिड आक्रितियर लाई आमेरू प्रिजम बन्चों प्रिजम को बिसेश्ताकिय हूँचा बने येसको आधार हैरू बेश हैरू जयले पनी समानांतर हूँचा रा समानांतर भएको आक्रितिलाईनी हामेरू प्रिजम बन्छों रा प्रिजम को आयतन निकाल्ला खेरी जयले पनी बेस एरिया इन्टु हाइटुन छो अब एरनोस्त भाइबेनेरू यो याटा सिलिंडर दियेको छा जून सिलिंडर को रेडियस आर छा रच रख अब एस को बेस एरिया पायार इसकौआर उनगायो रा बेस एरिया पायार इसकौआर बहिस शक्यपाची एस का दुढ़्योटा पैरलाल सर्फेस यह रूपनी दु वोलूम निकालने फर्मुल अन्सार अब हमेरू स को भोलूम इरिकल टु पायारि स्क्वार इन्टु हाइट होँछ, रो स किसिम बाट हमेरले यो प्रिजम को भोलूम इरिकल यो प्रिजम 官跟你 are इन्टु हाइट यानिकी कि पायारिस्क्वारियद्स बन्न सक्षुं । एस बाटा हमेरु के कंक्लूजन पुई बने कुने पने सिलिंडर को बोलूम निकालना को लागे हमेरुले पायार इसक्वायर यज फर्मुला लगाए बने निकालना सकने रहे छों। किना बने यहां दी एको सिलिंडर को रेडियास आर छा हाइट याच्छा रेडियास आर भाईश चाके पाछी एस माया दुई योटा सर्कल हरू छन। जुन सर्कल ची एसको ब्येस एरिया हो र यी ब्येस एरिया भन्ने वित्ति के तीनियो रेका पास्वा पैरलाल छन। टप सर्फेस र अपर सर्फेस इहां भाईबीने ले देखिरों भायको च एयुटा वाड़ो छ अको फरोनललागार अविए ब्याड़ो को ब्लूम निकालन शकिन छुआ अब हमेरों यो सिलिंडर को भोलूम को साइताबाट एउटा कोन को भोलूम निकालने गोई राखे का छहूं। या देखीर नुभएको चृँ, बरावर हाइट भएका एउटा सिलिंडर लीऊं रो एउटा कोन लीऊं। जुन कोन को हाइट र सिलिंडर को हाइट पुनी बराबर चा, एसको रेडियस पुनी बराबर चा, सिलिंडर को रेडियस र कोन को रेडियस बराबर चा, अब आमेरले कोन मा पानी भरूं र पानी एक पल्टा खनायूं, फेरी अरको पटा कुनी तियो कोन मा पानी भरूं, ति पनी खनाई वेर नोस्त पानी कती भएको छा अब फेर त्यो कोन मा अमेरले पानी भरूं अब त्यो पानी कोन मा सिलिंडर मा भराउने वित्तिके तीन पल्टा कोन ले पानी भर्दाखेरी त्याप बरिये को छा इस भाता अमेरले केकुरा प्रस्ट होने जान्चा बने कुनी पनी एकोण को बोलूम इसकल तु वान बाइ थ्री सिलिंडर को बोलूम होने जान्चा अर्थात बोलूम आफ कोणि इसकल तुप पाय अरी स्कुाएर होन्चा अब हमेरु एस किसिम बाट आमेरु सिलिंडर के बोलूम को साहता बाट इस्फियर को बोलूम आमेर निकालना सक्छों। स्फियर को बोलूम निकालना खोजी राहेगा छों। अब हेर नोस्ता यानेरी आमेरले ये लाइ कोन को बोलूम इजी कल्ट वान वाइत्री पाइर स्कॉार या चुन छों। ये उटा कोन को बोलूम। अब यो कोन लाइ हामेरले स्फियर संगत्तुलना गरूं। र यो स्फियर को डायमिटर कोन को हाइट जैले पीनी बराबर छा अनि तिस्ते गरे रा स्फियर को रेडियास र कोन को रेडियास पीनी बराबर छा। या ध्यान देनुपर्णे कोरू के हो बने ये उटा कोन को बोलूम इजिकल्टू 1 by 3 pi स्कॉर उन्च और को कोन को बोलूम इजिकल्टू बने 1 by 3 pi स्कॉर उन्च यो बने के के उता बन्दाखेरी बोलूम अफ इस्फियर हो। या आमेले कीन बन्देखिन बोलूम इस्फियर को डायमेटर बने को दुई उटा कोन को रेडियास अथावा कोन को रेडियास दुई पटक जोड़ दा बराबर होन्च यानिकी 2R इजिकल्टू यज होन्च अब हामेरू या बटके कुरो प्रस्ट उन्च बने त्यो कोन को आभाईट्को यज को सट्टा मा आमिट 2R लेखना शक्णे भायों अब यजिकल्टू 2R लेखता अखेरि माथिको फार्मुला कसरी परिवर्तन उन्चहेर नोसत्त भाय बिनेरो यजि़कल्टू 2R लेखौं र इसेरी यजि़कल्टू 2R लेखता आमेर गो के उनन गायोता बन्दा खेरिये 2R किप उना गयो अरको पनी 2R किप 2R किप, 2R किप, 2P R किप, 2P R किप हामेर ले अब LCM लेऊं र 4Y3P R किप उना जान चा इस किसी माठ 2Y3P R किप एउटा बोलूम अरको कोन को बोलूम पनी 2Y3P R किप 2 बने हामेरू 4Y3P R किप उना जान चा र यो 4Y3P R किप बने को आमरो स्फियर को बोलूम हो भाई बिनेरू तपने ले किये कुरू प्रस्ट उनुपर बने एउटा सिलिंडर को बोलूम समत तुलना गरे रा आमेरले स्फियर को बोलूम पने निकालना सकता जाना चार्चा